देश में महिलाएँ कितनी सुरक्षित हैं, इसका अंदाजा आप basti की एक घटना से आसानी से लगा सकते हैं, जिसमें लालगंज थाना क्षेत्र की रहने वाली एक पीड़िता ने ये आरोप लगाया है कि क्षेत्र का ही रहने वाला गंगा यादव नाम का मनचला उससे आए दिन छेड़खानी करता था, जिससे तंग आकर महिला ने उसके खिलाफ मुकामी थाने में तहरीर दर्ज कराई। पहले तो मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, लेकिन उच्च अधिकारियों की दखल के बाद पीड़िता का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। लेकिन जैसे ही मुकदमा दर्ज हुआ, वैसे ही थाने पर तैनात दरोगा हुबलाल और दीवान कृष्णपाल मामले को रफा दफा करने में लग गए। इतना ही नहीं, आरोप है कि आरोपी दरोगा ने महिला से केस में मदद के नाम पर बत्तीस हजार रुपए बतौर रिश्वत के रूप में ऐंठ लिए, जिसमें रुपए के लेन देन की कड़ी आरोपी दीवान कृष्णपाल बना। लेकिन हैरानी इस बात की है कि महिला ने अपने ऊपर हुए शोषण का साक्ष्य भी दिया, लेकिन मनचले और पीड़िता की बातचीत की रिकॉर्डिंग को नजरअंदाज करते हुए आरोपी दरोगा और दीवान ने केस को खत्म कर दिया। जब इसकी जानकारी पीड़िता को हुई तो उसने उच्चाधिकारियों के पास जाकर न्याय की गुहार लगाई। इतना ही नहीं, पीड़ित महिला ने आरोपी दरोगा और दीवान से रिश्वत के लेन देन का रिकॉर्डिंग भी एसपी को दिया, जिसके बाद एसपी ने मामले को गंभीरता से देखते हुए दरोगा हुबलाल और थाने पर तैनात दीवान कृष्ण चंद्र पाल को सस्पेंड कर दिया और इस पूरे मामले में आरोपी गंगा यादव के खिलाफ फिर से जांच बैठा दी। लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या अब पीड़ित महिला को मनचले के खिलाफ न्याय मिल पाएगा। वहीं इस पूरे मामले पर डीएसपी ने बताया कि मामला सही पाए जाने के बाद दरोगा हुबलाल और दीवान कृष्णपाल को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया गया है। इस मामले में मीरा देवी ने एसपी से शिकायत की थी, जिसकी जांच की गई और दरोगा द्वारा पैसे लेने का वीडियो और मीरा देवी से बातचीत की रिकॉर्डिंग के आधार पर कार्रवाई की गई।
थाना लालगंज अंतर्गत चौकी लालगंज पर नियुक्त चौकी इंचार्ज और एक दीवान के विरुद्ध सोशल मीडिया पर भ्रष्टाचार संबंधी कतिपय आरोप ज्ञात हुए थे, जिसके संबंध में प्रथम दृष्टया आरोपों में सत्यता पाए जाने पर पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा उन्हें तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। प्रकरण की जांच सीओ सदर महोदय द्वारा की जा रही है।
basti से सर्वेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट।